Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे MIRZA INTERNATIONAL के बारे में। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि इतना गिरने के बाद हम लोग को क्या दोबारा पोजीशन बनानी चाहिए कि नहीं, बट उससे पहले हम लोग कंपनी के थोड़े बहुत फंडामेंटल्स देख लेते हैं। कंपनी के मार्केट कैप देखी जाए तो 650 करोड़ की है। अभी आप लोगों को याद होगा 29 मार्च के अंदर यहाँ पे, अ, स्प्लिट हो गया था, स्प्लिट हो गया था या कह सकते हो कि डीमर्जर हो गया था। इसकी जो 55% रेवेन्यू कमाने वाली कंपनी थी रेड टेप, उसको उन्होंने, अ, डीमर्ज करके अलग एंटिटी बना के मार्केट में लिस्ट करने का प्लान बनाया है। अभी तक रेड टेप मार्केट में लिस्ट नहीं हुआ है, फर्दर डिटेल्स भी नहीं आई है कि अभी तक रेड टेप कब लिस्ट होगा, तो उसका भी वेट कर रहे हैं हम लोग भी यहाँ पे, क्योंकि, अ, मेरे तरफ से भी यहाँ पे पैसा गया था MIRZA INTERNATIONAL के, अ, जब डीमर्जर हो रहा था। तो अभी यहाँ पे देखा जाए स्टॉक की पी यहाँ पे 25 की है। कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ ही आपको एडजस्ट होते मिलेगी अगले साल पे। अब क्योंकि यहाँ पे अलग हो गई रेड टेप, तो यहाँ पे आपको मतलब जो बैलेंस शीट दिख रही है उसी हिसाब से एडजस्टेड मिलेगी। आप प्रॉफिट एंड लॉस देखोगे तो उसी हिसाब से एडजस्टेड मिलेगा। ये तब की आपकी प्रॉफिट है जब दोनों कंपनी साथ में थी, और 2023 में देखोगे तो ये तब का है जब दोनों कंपनी साथ में नहीं थी। तो इसलिए यहाँ पे सेल्स के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी से आपको डिप देखने के लिए मिल रहा है। ऑल्दो ये सारी चीज़ें अभी टेम्परेरी हैं, अगले साल आएगा रिजल्ट फिर से आप लोग को ठीक दिखने स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी तक के लिए ये सारी जो चीज़ें हैं मतलब ये असलियत में ऐसा है नहीं। सिर्फ MIRZA INTERNATIONAL की बात की जाए तो वो रिजल्ट आप लोग को फिर अगले साल से या, अ, इस क्वार्टर से ही पता चलने लगेगा। जून क्वार्टर जब रिजल्ट आ जाएगा, क्वार्टरली रिजल्ट आप लोग चेक करोगे तो वहाँ से भी आप लोग को पता चलना स्टार्ट हो जाएगा कि सेल्स बढ़ रही है MIRZA INTERNATIONAL की, कांस्टेंट है या गिर रही है। तो अभी तो यहाँ पे इसका आइडिया नहीं लिया जा सकता कि सेल्स कितनी बढ़ी है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग बढ़ी है, जो कि एक गुड साइन है। यहाँ पे कंपनी के डीमर्जर के बाद यहाँ पे देखोगे तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, तो ये एक की कह सकते हो या एक मैट्रिक कह सकते हो जिसके बेसिस पे यहाँ पे हम लोग डिसीजन ले सकते हैं कि कंपनी के अंदर कुछ तो पॉजिटिव हो रहा है। एफ आईज ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पे दोबारा बढ़ाई है जून क्वार्टर के अंदर। डी आईज ने देखोगे तो डी आईज ने अपनी होल्डिंग कम कर दी है या निकल गए हैं। पब्लिक की होल्डिंग ओवरऑल कम हुई है, तो वो तो सबसे पॉजिटिव बात है फिलहाल यहाँ पे। अब चार्ट पे देखेंगे, इन वाले लेवल्स पे हम लोगों ने बेसिकली बाय किया था जब यहाँ पे डीमर्जर हो रहा था। उसके बाद यहाँ पे कंपनी ने एक रनअप दिया था, ऑलमोस्ट 95-100% का रिटर्न दिया था। फिर यहाँ पे टॉप पे जब ये वाली कैंडल बन रही थी तो उसी समय हमने बोला था कि अगर आप लोग को सेलिंग करनी है तो ये एक सही समय है, यहाँ पे सेल करके आप लोग निकल सकते हो। अब इस समय पे देखा जाए तो कंपनी एक डाउन ट्रेंड के अंदर है, लेकिन इस डाउन ट्रेंड में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आ रही है, तो अभी इसको नेगेटिव बहुत ज़्यादा हम नहीं बोलेंगे, थोड़ा सा करेक्शन आया है। देखो जब अनयूजुअल रनअप होता है तो कंपनी जितने हिसाब से तेज़ी से गिरती है उतनी तेज़ी से, सॉरी जितनी तेज़ी से चढ़ती है उतनी ही तेज़ी से गिरती भी है। ये चीज़ आप लोग हमेशा याद रखना। इसलिए अनयूजुअल रनअप आपको मिल जाए 70% सौ परसेंट एक हफ्ता दो हफ्ते के अंदर मिल रहा है, तो वहाँ से आप अपनी पोजीशन उठाइए, एग्जिट करिए और निकल जाइए, क्योंकि वहाँ से फिर चांसेस हैं कि मार्केट गिर सकती है। अब अगर आपको थोड़ा सा मतलब कंपनी लंबे समय के लिए रखे तब तो डेफिनेटली आप पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करिए, पूरा प्रॉफिट बुक करने की जरूरत नहीं है, लेकिन उस पीरियड में आप लोग थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करके घर लेके जाइए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो उसके बाद गिर जाएगा तो होगा आपको रिग्रेट। तो उससे बचने के लिए पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग आप लोग ऐसे सिचुएशन के अंदर कर सकते हो। अब यहाँ पे देखा जाए इन वाले लेवल्स के नीचे आएगी तो थोड़ा सा गिरावट और देखने के लिए मिल सकती है, तो वो 39 वाले लेवल्स के पास। और उसके बाद यहाँ पे देखना होगा हम लोग को कि कैसे यहाँ पे कंसोलिडेट कर रही है। अगर कंसोलिडेट करके फिर ब्रेकआउट देती है तो यहाँ पे हम लोग बाइंग करेंगे, बट अभी इस लेवल पे बिल्कुल भी किसी भी तरह की बाइंग नहीं करनी। कंपनी एग्जैक्टली एक देखो तो डाउन ट्रेंड में है सीधा, अगर यहाँ बाय करोगे तो चांसेस है कि कंपनी और नीचे आएंगे, फिर आपको और लॉसेस होंगे। तो उससे बचने के लिए अभी इस लेवल पे ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। थोड़ा सा एक बार यहाँ पे स्टेबल हो जाए कंपनी, एक कंसोलिडेशन फेज में आ जाए या कह सकते हो स्टेज 1 में आ जाए, उसके बाद हम लोग फिर यहाँ पे एक्यूमुलेट करेंगे या ब्रेकआउट पे बाय करेंगे। जैसा भी होगा आपको बता देंगे, बट इस लेवल पे आपको पोजीशन बनाने की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.